Hello students, welcome to the 36th lecture of the chapter Sexual Reproduction in Flowering Plants. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम Life Cycle of Angiosperms समझेंगे। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। चलिए तो बात करते हैं Life Cycle of Angiosperms की। यहाँ पे आपके सामने एक आउटलाइन दिख रहा है of the life cycle of angiosperm. Obviously हम एंजियोस्पर्म की बात कर रहे हैं तो हमें एंजियोस्पर्मिक प्लांट को कंसीडर करना होगा। एंजियोस्पर्मिक प्लांट का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, इनमें आपको फ्लावर्स देखने को मिलती है। तो एंजियोस्पर्म के प्लांट में क्या है, फ्लावर है। फ्लावर जब मैंने आपको पढ़ाया था पार्ट्स ऑफ फ्लावर में, तो मैंने कहा था फ्लावर में चार तरह के होर्ल होते हैं। एक होता है कैलिक्स, एक होता है कोरोला, ठीक है। Calyx and corolla, these both are accessory whorls. और फिर दो एसेंशियल होर्ल्स होते हैं, क्या याद करो, गाइनोशियम एंड एंड्रोशियम। गाइनोशियम जो होता है उसका यूनिट होता है कार्पल और एंड्रोशियम का यूनिट होता है stamen. Carpel is equivalent to megasporophyll. Carpel is a modified leaf जिनमें आपको मेगास्पोर मिलेंगे, ठीक है। तो इसीलिए हमने कह दिया carpel is equivalent to megasporophyll. Stamen on the other hand it is equivalent to microsporophyll, क्योंकि देखो स्टेमन क्या है, it is a modified leaf जिनमें माइक्रोस्पोर देखने को आपको मिलेंगे, ठीक है। अब आगे बात सुनिए, जो कार्पल होता है, कार्पल के तीन पार्ट होते हैं। सबसे ऊपर में होता है स्टिग्मा, बीच में स्टाइल और नीचे ओवरी। ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है। अब ये या तो एक ओव्यूल हो सकता है या मोर देन वन ओव्यूल हो सकता है, ठीक है। तो कार्पल के अंदर आपको ओव्यूल दिख जाएगा। स्टेमन के दो पार्ट होते हैं, एंथर एंड फिलामेंट। स्टेमन का जो एंथर होता है उसमें एंथर लोब होता है, एंथर लोब में माइक्रोस्पोरेंजियम होते हैं और ये आगे माइक्रोस्पोरेंजियम जो है आगे कन्वर्ट हो जाते हैं पॉलन सैक में, ठीक है। बात समझ में आई। अब ओव्यूल जो है it is equivalent to megasporangium and pollen sac जो है it is equivalent to microsporangium, we can say that. अब ये जो ओव्यूल है, ओव्यूल के अंदर, एक ओव्यूल के अंदर बताओ कितने मेगास्पोर मदर सेल होंगे। याद रखिएगा एक ओव्यूल के अंदर एक ही मेगास्पोर मदर सेल होता है, ठीक है। और एक पॉलन सैक की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर कई सारे माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होते हैं, ठीक है। अब ये जो मेगास्पोर मदर सेल होता है और ये जो माइक्रोस्पोर मदर सेल होते हैं, they both undergo meiotic division, यानी कि रिडक्शनल डिवीजन, ठीक है। रिडक्शनल मियोसिस, मियोसिस के समय क्या होता है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो होते हैं वो हाफ हो जाते हैं, ठीक है। तो megaspore mother cell and microspore mother cell दोनों में क्या होगा, मियोसिस होगा, ठीक है। एक चीज मैं यहाँ पे आपको बोलते चलूं कि megaspore mother cell and microspore mother cell are the last cells of sporophytic generation. Sir इसका मतलब क्या है, देखो यहाँ पे मैंने एक लाइन बनाया है।
इस लाइन के ऊपर जितने भी स्ट्रक्चर है ना, सब स्पोरोफाइटिक जनरेशन के हैं, यानी कि सबकी प्लॉइडी क्या है, डिप्लॉयड। और इस लाइन के नीचे जितने भी स्ट्रक्चर है उन सब की प्लॉइडी क्या है, हैप्लॉइड, यानी कि ये सारे के सारे क्या है, गैमेटोफाइटिक जनरेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये सारे के सारे स्ट्रक्चर्स। ओके, तो megaspore mother cell and microspore mother cell are the last cell of sporophytic generation, क्योंकि इसके बाद तो गैमेटोफाइटिक जनरेशन शुरू हो जाएगी। मेगास्पोर मदर सेल जो है इनसे क्या बनेगा, मेगास्पोर बनेगा। माइक्रोस्पोर मदर सेल से क्या बनेगा, आफ्टर मियोसिस माइक्रोस्पोर बनेगा, ठीक है, which is equivalent to pollen grains. Alright, microspore बनेगा, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए ये मेगास्पोर है, मेगास्पोर, ठीक है। मेगास्पोर से आगे क्या बनेगा, female gametophyte, female gametophyte, right. और जो हमारा माइक्रोस्पोर पॉलन ग्रेन है ये क्या है हमारा, मेल गैमेटोफाइट, ठीक है, मेल गैमेटोफाइट बनेगा। माइक्रोस्पोर से क्या बनेगा, मेल गैमेटोफाइट बनेगा। मेगास्पोर से क्या बनेगा, फीमेल गैमेटोफाइट बनेगा, यानी कि एम्ब्रायो सैक बनेगा। बात समझ में आई? तो अब जो मेल गैमेटोफाइट होता है, जो मेल गैमेटोफाइट होता है आ, हमारे इस आ, फ्लावर में जो मेल गैमेटोफाइट है, एंजियोस्पर्म का जो मेल गैमेटोफाइट है, ये थ्री सेल्ड होता है। मोस्ट ऑफ द एंजियोस्पर्म में तो आपको टू सेल्ड देखने को मिलेगा मेल गैमेटोफाइट, लेकिन हम थ्री सेल्ड मान के चलते हैं, ठीक है, जो हाई नंबर होता है थ्री सेल्ड गैमेटोफाइट। और जो फीमेल गैमेटोफाइट होता है फ्लावर में, मतलब एंजियोस्पर्म में, वो सेवन सेल्ड होता है, सेवन सेल्ड एंड एट न्यूक्लिएट, ठीक है। और मेल गैमेटोफाइट क्या होता है, थ्री सेल्ड एंड थ्री न्यूक्लिएट, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और है, ये तो मैं आपको बताते हुए आया हूँ, एक बार फिर से बोल देता हूँ। Most highly reduced gametophyte in the whole plant kingdom is found in angiosperm. Plant kingdom के पांच डिवीजन होते हैं, algae, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm. इन पांचों डिवीजन में एंजियोस्पर्म ही ऐसा डिवीजन है जिसके गैमेटोफाइट मोस्ट हाईली रिड्यूस्ड होते हैं। देखो मेल गैमेटोफाइट सिर्फ थ्री सेल्ड होता है, तीन सेल का ही मेल गैमेटोफाइट है, और फीमेल गैमेटोफाइट जो है वो सिर्फ सेवन सेल्ड का ही है, ठीक है। तो most reduced, most highly reduced gametophyte in plant kingdom is found in angiosperms. अब मेल गैमेटोफाइट के दो मेल गैमेट्स, ठीक है, दो मेल गैमेट्स होते हैं, याद करो दो मेल गैमेट्स होंगे और एक वेजिटेटिव सेल होगा, ठीक, वेजिटेटिव सेल का एक न्यूक्लियस होगा और दो मेल गैमेट होंगे। ये जो दो मेल गैमेट है, ये दो मेल गैमेट, यहाँ पे मैं इसको सर्कल कर देता हूँ, ठीक है। और फीमेल गैमेटोफाइट, फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, फीमेल गैमेट, जो एग सेल है, जिसे ऊस्पोर या एग बोल लो आप, ठीक।
और इसी फीमेल गैमेट में आपको सेकेंडरी न्यूक्लियस भी देखने को मिलेगा, दो पोलर न्यूक्लियाई, दोनों क्या होते हैं याद करो, दो पोलर न्यूक्लियाई, दोनों हैप्लॉइड होते हैं, दोनों पोलर न्यूक्लियाई जो है आपस में फ्यूज करते हैं और सेकेंडरी न्यूक्लियस बना लेते हैं। तो देखो ये जो फीमेल गैमेटोफाइट है इसके एक फीमेल एग के साथ, ठीक है, ऑब्वियसली फीमेल गैमेटोफाइट में एक फीमेल गैमेट होता है, उसके साथ मेल गैमेटोफाइट का एक मेल गैमेट, दो मेल गैमेट होता है, एक मेल गैमेट फ्यूज करेगा, ठीक है, तो फर्टिलाइजेशन होगा। ऑलराइट, फर्टिलाइजेशन होगा यानी कि सिनगैमी होगा। सिनगैमी हम टर्म यूज करते हैं फर्टिलाइजेशन के लिए, ओके। तो सिनगैमी होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। कैसा फर्टिलाइजेशन? सिनगैमी, ओके। जाइगोट बनेगा जिसे हम ऊस्पोर कह रहे हैं, ऑलराइट, जाइगोट बनेगा जो कि कैसा होगा, डिप्लॉयड होगा। तो मैं कह सकता हूँ zygote is the first cell of sporophytic generation, सबसे पहला सेल है स्पोरोफाइटिक जनरेशन का जाइगोट, सबसे लास्ट सेल है मेगास्पोर एंड माइक्रोस्पोर। ठीक, बात समझ में आ रही है। और ये जो एक और मेल गैमेट था, दो मेल गैमेट थे ना मेल गैमेटोफाइट के, एक और मेल गैमेट जो है वो किसके साथ फ्यूज करेगा, इस सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ, ट्रिपल फ्यूजन जिसे हम कहते हैं, याद करो डबल फर्टिलाइजेशन में एक तो सिनगैमी होता है, एक ट्रिपल फ्यूजन होता है। सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ दो, एक मेल गैमेट फ्यूज करेगा तो एंडोस्पर्म बनेगा। सारी बातें आपको मैं बता के आया हूँ, यहाँ तो हम बस एक आउटलाइन देख रहे हैं, सारी जितनी भी बातें हमने की है उसको एक बार रिवाइज कर रहे हैं और कुछ नहीं, ठीक है। तो देखो ये जाइगोट है, जाइगोट आगे डेवलप होगा एम्ब्रायो में, एम्ब्रायो जो है आगे सॉरी सीड के अंदर आपको एम्ब्रायो देखने को मिलेगा, ठीक है, सीड के अंदर आपको एम्ब्रायो देखने को मिलेगा और ये सीड जो आगे जर्मिनेट करेगा और उससे फिर एक एंजियोस्पर्म प्लांट बन जाएगा, फिर उस एंजियोस्पर्म प्लांट, प्लांट में एक फ्लावर आएगा और इस तरीके से साइकिल चलते रहेंगे, ठीक। अब यहाँ पे जो ट्विस्ट है मैं आपको वो बताता चलूं। एंडोस्पर्म जो है, देखो स्पोरोफाइटिक जनरेशन में जितने भी स्ट्रक्चर है सब डिप्लॉयड है, सिर्फ एंडोस्पर्म को छोड़ के, एक्सेप्शन है। एंडोस्पर्म की प्लॉइडी क्या है, ट्रिप्लॉइड, ठीक है, क्योंकि सेकेंडरी न्यूक्लियस की देखो प्लॉइडी क्या है, डिप्लॉयड। तो गैमेटोफाइटिक जनरेशन में सब हैप्लॉइड है, बस एक को छोड़ के सेकेंडरी न्यूक्लियस ये डिप्लॉयड है। तो यहाँ पे एक्सेप्शन आपको याद रखना है इस तरीके से, ठीक है। क्वेश्चन सीधा पूछ लेगा, बताओ गैमेटोफाइटिक जनरेशन का वो स्ट्रक्चर जो डिप्लॉयड होता है, ऑप्शन में सेकेंडरी न्यूक्लियस रहेगा, इसे टिक करना, क्योंकि सेकेंडरी न्यूक्लियस किससे बना है याद करो, दो पोलर न्यूक्लियाई फ्यूज हुए, दो polar nuclei haploid haploid polar nuclei दोनों फ्यूज होकर सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाए और इस सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ एक मेल गैमेट फ्यूज कर लिया, ट्रिपल फ्यूजन हुआ, एंडोस्पर्म मिला हमें, ओके। चलिए तो ये सारी बातें याद रखिएगा। एक और चीज, एक और चीज, in angiosperms gametophyte is represented by only a few cell structure while sporophyte is very well developed. अब देखो, देख के बताओ सबसे ज्यादा स्ट्रक्चर जो है वो स्पोरोफाइटिक जनरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है या गैमेटोफाइटिक जनरेशन। तो आप देखने को मिलेगा कि सबसे ज्यादा जो स्ट्रक्चर होते हैं एंजियोस्पर्म में वो रिप्रेजेंट करते हैं स्पोरोफाइटिक जनरेशन को। ज्यादातर जो स्ट्रक्चर है वो कैसे है, डिप्लॉयड, स्पोरोफाइट जनरेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन बहुत कम ही स्ट्रक्चर है एंजियोस्पर्म में जो कि गैमेटोफाइटिक जनरेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिनकी प्लॉइडी हैप्लॉइड है, ठीक है। तो जो स्पोरोफाइट जो स्पोरोफाइटिक जनरेशन है, जो स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर है वो वेरी वेल डेवलप्ड है, ठीक है, स्पोरोफाइट वेरी वेल डेवलप्ड है, तो स्पोरोफाइटिक जनरेशन को ज्यादा रिप्रेजेंट किया जा रहा है एंजियोस्पर्म में, तो इसीलिए this type of life cycle is known as diplontic life cycle, जहां पे मोस्ट ऑफ द स्ट्रक्चर जो होते हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं स्पोरोफाइटिक जनरेशन को। तो, तो एंजियोस्पर्म में कैसा लाइफ साइकिल होता है? डिप्लॉन्टिक। क्यों? क्योंकि sporophyte, sporophytic generation is very well developed. Okay, तो यहाँ पे हमने बड़ा ही छोटे से ड्यूरेशन में पूरा लाइफ साइकिल ऑफ एंजियोस्पर्म को रिवाइज कर लिया। तो अगर आपको रिवीजन करना हो ना कभी लाइफ साइकिल ऑफ एंजियोस्पर्म, तो ये वाला लेक्चर आके देख लेना, ठीक है, आपके लिए आसान हो गया। तो यहीं पे ये लेक्चर होता है समाप्त। मिलता हूँ मैं आपसे sexual reproduction in flowering plants के अगले लेक्चर में। तब तक के लिए bye, thank you, take care.